तो बड़ी खबर इस वक्त की, प्रधानमंत्री मोदी की आज कोलकाता में रैली, जिस पर Zee News की निगाहें बनी हैं। हम आपको हर एक जानकारी, हर एक तस्वीर पहुंचाएंगे। दोपहर दो बजे प्रधानमंत्री मोदी संबोधित करेंगे इस विशाल रैली को। दस लाख लोगों के पहुंचने का दावा बीजेपी की तरफ से किया गया। चुनाव की तारीखों के ऐलान के बाद से पीएम की ये पहली रैली, और वो भी ब्रिगेड परेड ग्राउंड में इस रैली का होना कई मायनों में खास, क्योंकि पहले प्रधानमंत्री से लेकर कई पूर्व प्रधानमंत्री इस ग्राउंड से ही हुंकार भर चुके हैं, इस मैदान से ही अपने विरोधियों पर निशाना साध चुके हैं। और दो हज़ार उन्नीस की हाल ही की वो तस्वीर जब mamata banerjee ने प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ तमाम विपक्षी पार्टियों को, तमाम धड़ों को एक मंच पर इकट्ठा किया था, वो तस्वीर भी देश ने देखी थी। लेकिन आज प्रधानमंत्री इस मंच से सीधे mamata banerjee को ललकारेंगे और आज mamata banerjee बंगाल के उस क्षेत्र में होंगी, सिलीगुड़ी में, जिसे बीजेपी का गढ़ कहा गया। तो मोदी ममता के गढ़ में और ममता मोदी के गढ़ में कैसे निशाना साधते हैं। ये ग्यारह सीटें कोलकाता की बहुत महत्वपूर्ण है, जहां पर हिंदू आबादी ज्यादा है, पचहत्तर फीसदी के लगभग हिंदू आबादी, जिसे सीधे तौर पर शुरुआत रैली के जरिए प्रधानमंत्री साधने की कोशिश करेंगे। एक और बड़ी खबर आज सिलीगुड़ी में होने वाली है, mamata banerjee के रोड शो का समय बदला हुआ है। इसमें बदलाव है, ग्यारह बजे से शुरू होने वाली ममता की रैली अब दोपहर दो बजे होगी। ये देखिए, कांटे की टक्कर, tit for tat mamata banerjee की तरफ से। मतलब जिस वक्त कोलकाता में प्रधानमंत्री मोदी रैली कर रहे होंगे, करीब उसी वक्त mamata banerjee siliguri के दार्जिलिंग मोड़ से अपना रोड शो शुरू करेंगी। तो mamata banerjee का ये समय में बदलाव करना सीधे तौर पर संकेत है और चुनौती प्रधानमंत्री को कि उनके गढ़ में अगर दो बजे वो संबोधन शुरू करेंगे तो यहां पर पैदल मार्च वो निकालेंगी उन्हीं के खिलाफ। बड़ी गैस की सिलेंडर की कीमतों को लेकर साठ से सत्तर महिला कार्यकर्ताओं के साथ, महिलाओं के साथ सिलीगुड़ी की सड़कों पर उतरेंगी mamata banerjee. और मेरी सहयोगी पूजा मेहता ने पूरा जायजा लिया है प्रधानमंत्री मोदी की रैली से पहले क्या तैयारियां हैं वहां पर, ग्राउंड रिपोर्ट देखिए।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.